Let R one and R two be radii of largest smaller circle which passes through point minus 4 comma 1 and having their centers on the circumference of this. ठीक है, सर्कमफेरेंस पर सेंटर है दोस्तों, आप समझ रहे हो मेरी बात को, है ना, जो माइनस फोर कॉमा वन से भी पास कर रहे हैं। ठीक है, अब देखो बहुत इजी क्वेश्चन है ये, है ना। कैसे इजी क्वेश्चन है मैं आपको सिखाऊँगा इसको, है ना। X प्लस वन का whole square plus y plus two का होल स्क्वायर, ठीक है, इज इक्वल टू नाइन हो गया है ना। आप देख लो इज इक्वल टू नाइन आएगा। इसका मतलब इस पे मैं point minus one plus three cos theta comma minus two plus three sine theta मान सकता हूं। और यही दोस्तों मेरा सेंटर का कोऑर्डिनेट भी है इस circle के लिए। तो अब देखो हो क्या रहा है, ये एक circle है, मुझे इसका रेडियस नहीं पता, मगर ये पास कर रहा है इस पॉइंट, ये इसका सेंटर है P, और ये पॉइंट लाई कर रहा है माइनस फोर कॉमा वन। तो यार सीधी सी बात है, ये रेडियस होगा, तो रेडियस कितना हो जाएगा, आर स्क्वायर कितना हो जाएगा, डिस्टेंस फॉर्मूला से निकालो आप, ठीक है। तो three plus three cos theta का square plus three minus three sine theta का स्क्वायर, है ना। अब ये कितना आ गया, three square plus three square eighteen, nine आ जाएगा। नाइन कैसे आया बेटा, nine cos square theta plus nine sine square theta, फिर, फिर ये नाइन तो आएगा ही सही, eighteen cos theta minus sine theta, correct. ये आर स्क्वायर है, ठीक है। अब देखो twenty seven plus eighteen cos theta, ये आ गया, राइट। अब देखो दिमाग लगाओ यहां पे, इसकी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू तो रेडियस देगी, R one R two with radius of largest and smallest. अब इसकी लार्जेस्ट वैल्यू होती है आर वन स्क्वायर होगा twenty seven plus eighteen root two, R two square होगा twenty seven minus eighteen root two, correct. तो R one by R two का स्क्वायर, अगर मैं इस, इसको डिवाइड करूं, नाइन काट देता हूं, three plus two root two upon three minus two root two. तो आप लोगों को शायद ये चीज तो पता होगी कि अगर मेरे पास R one square by R two square Three plus two root two upon three minus two root two आ रहा है, तो ये इसेंशियली बेटा root two plus one upon root two minus one का स्क्वायर है। तो इसका मतलब R one by R two आपका कितना आ गया, root two plus one upon root two minus one, root two plus one upon root two minus one, correct. अब इसको रैशनलाइज कर लो, तो R one by R two कितना आ गया, three plus two root two. तो ए की वैल्यू थ्री है, बी की वैल्यू टू है, तो ए प्लस बी कितना आ गया बेटा, फाइव। ए प्लस बी आपका फाइव आ गया, करेक्ट। दिमाग लगाओ, सही बोल दिया मैंने। ऑप्शन नंबर थ्री कितने लोगों ने मेरे साथ कर दिया था, मेरे बात कर दिया था, कितने लोग सही डायरेक्शन में थे? आप लोग ना ये सब चीज अगर आप लोग रिकॉर्डेड देख रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में भी आप लोग लिख सकते हैं how many of you were on the correct part to do this question. इन क्वेश्चंस के थ्रू आप लोगों को ये पता चलता है कि ideally how should you approach these problems.